फिशर क्या है, ये होता क्यों है और अगर आपको ये तकलीफ है तो ऐसा क्या करें जिससे इस बीमारी से पूरी तरह से ठीक हो सके, आइए जानते हैं। मैं डॉक्टर शीतल टोंगसे आप सभी का मेरे इस यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं।
डॉक्टर टोंगसे होमिओपॅथी ये चैनल सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन पर क्लिक करें तथा लाइक और शेयर करें। बीमारी से मुक्त स्वस्थ जीवन जिए।
फिशर होता क्या है, इसको थोड़ा आसान शब्दों में और आपको समझेगा इस तरह से मैं आपको बताता हूं। सो फिशर होता क्या है? फिशर का मतलब होता है क्रैक हो जाना। जिस तरह से हमारे ओठ फट जाते हैं उसी तरह से लैट्रिन की जो जगह है वहाँ की जो म्यूकस मेम्ब्रेन है उसमें क्रैक हो जाता है, वो फट जाती है, उसको ही हम लोग फिशर ऐसा बोलते हैं। सो इसके कारण क्या है, क्योंकि अगर आप कारण को समझेंगे तो आप इस बीमारी से पूरी तरह से ठीक हो सकते हैं। इसका सबसे मुख्य कारण है हार्ड स्टूल का होना, यानी कि सख्त लैट्रिन का होना। क्योंकि अगर आपकी लैट्रिन सख्त है तो वो जब पास होगी तो लैट्रिन की जगह पर आपके इस एनल रीजन में वो क्रैक कर देगी, वहां पे फट जाएगा, जिसकी वजह से फिशर तैयार होगा। दूसरा कारण होता है डायरिया, यानी कि बार-बार लैट्रिन को जाना अगर पड़े उस वजह से भी यहाँ पे क्रैक्स पैदा हो सकते हैं। आईबीएस या फिर अल्सरेटिव कोलाइटिस, इस तरह की कुछ बीमारियां भी होती है जिसमें फिशर की तकलीफें बढ़ जाती है। और एक कारण इसमें होता है जिसको हम कहते हैं स्पिंटर मसल जो यहाँ की होती है उसमें अगर टेंशन आ जाए किसी भी वजह से तो ये फिशर की जो बीमारी है आपको पैदा हो सकती है। अब ये जो लैट्रिन की जगह है यहाँ पे अगर लो ब्लड सप्लाई आ जाए और किसी कारण की वजह से तो भी इस लैट्रिन की जगह पे क्रैक्स हो सकता है, जिसकी वजह से फिशर आपकी शरीर में पैदा हो सकता है। अब जानते हैं कि इस बीमारी के लक्षण क्या-क्या है ताकि आप इसको डायग्नोस कर सके। तो सबसे डेंजरस लक्षण जो है वो है बहुत दर्द होना, गंभीर दर्द, सीवियर पेन। क्योंकि जब लैट्रिन यहां से जबरदस्ती पास होके जाएगी और यहां पे जब क्रैक हो जाएगा, वो जब फट जाएगा तो घिसके लैट्रिन जब यहां से पास होगी बहुत दर्द होगा, सीवियर पेन होगा। दूसरा जो लक्षण इसमें दिखता है वो है रेड फ्रेश ब्लड, वो ब्लड लैट्रिन की बाहरी सतह पे आपको दिखेगा। तीसरा लक्षण इसमें दिखता है गुदा के आसपास खुजली होना, तकलीफ होना, बैठने में भी दिक्कत होना, इस तरह के लक्षण इस बीमारी में दिख सकते हैं। आइए अब जानते हैं कि इस बीमारी का निदान कैसे करें। इसका डायग्नोसिस करने के लिए आपको डॉक्टर के पास जाना पड़ेगा। डॉक्टर आपका चेकअप करेंगे, कुछ, अ, इन्वेस्टिगेशंस करेंगे, जैसे कि एनोस्कोपी है, सिग्माइडोस्कोपी है, इस तरह की कुछ टेस्ट करके आपको चेक करके वो पता लगाएंगे कि आपको फिशर है या नहीं है, या अगर आपको फिशर है तो किस तरह का है, कितना ज़्यादा है, वो आपको पता लगाएंगे।
अब इसके इलाज की तरफ हम बढ़ते हैं और इलाज को समझते हैं, क्योंकि बहुत बार क्या होता है, ये फिशर लाइफ में होते रहता है, अपने आप ठीक हो जाता है। तो आपको पता होना चाहिए कि फिशर है क्या और अगर आपको ये तकलीफ है तो आपको किस तरह का इलाज करना चाहिए। तो इंपॉर्टेंट बात यह है कि अगर आपको ये तकलीफ है तो ये समझना बहुत ज़रूरी है कि फिशर यूजुअली होते रहता है, बच्चों में भी ये तकलीफ आम है। अगर डायपर हम बार-बार चेंज नहीं करते हैं तो उससे भी क्रैक पैदा हो जाते हैं। तो फिशर का इलाज हम दो तरीके से करते हैं। पहला इलाज होता है अंदरूनी इलाज, यानी कि पेट से इसका इलाज कैसे किया जाए। तो मैंने आपको बताया सबसे इंपॉर्टेंट कारण कब्ज हो जाना, तो आपको कब्ज को ठीक करना पड़ेगा। अगर आपको कब्ज है तो उसके लिए इलाज करना पड़ेगा। मेरा एक अलग से इसके बारे में एक वीडियो मैंने डाला है, वो आप ज़रूर देखिए, उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ है, खाने में ज़्यादा मात्रा में फाइबर्स लीजिए। फाइबरस फूड बहुत ज़्यादा होना चाहिए, यानी कि पत्तीदार सब्जियां, कुछ दाल, फलाहार, ये ज़्यादा से ज़्यादा आपने करना चाहिए ताकि आप इस बीमारी से ठीक हो सके। तीसरी इंपॉर्टेंट चीज़ है पानी। बहुत ज़्यादा पानी पीजिए, क्योंकि जितना पानी का ज़्यादा प्रमाण आपके शरीर में होगा, आपकी लैट्रिन उतनी ही सॉफ्ट होगी और आपको तकलीफ नहीं होगी। चौथी चीज़ है तेल या घी, ऑयली चीज़ें खाइए। बहुत बार क्या होता है, डॉक्टर लोग हमको बताते हैं या हम सुन लेते हैं, कहीं से पढ़ लेते हैं कि बिल्कुल भी ऑयल नहीं लेना है। ये डेंजरस हो सकता है क्योंकि ऑयल आपके शरीर के लिए ज़रूरी है। तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप देसी घी लीजिए। अगर आप घी लेते हैं खाने में तो आपका जो लैट्रिन है, जो स्टूल है, वो थोड़ा सॉफ्ट रहेगा, आपको तकलीफ नहीं होगी। पांचवी इंपॉर्टेंट चीज़ है कैस्ट्रॉल ऑयल, यानी कि एरंडे का तेल। अगर आपको ये प्रॉब्लम है तो ये इलाज आपके लिए बहुत कारगर साबित हो सकता है। तो इसको लेना कैसे? सिंपल है, रोज रात को सोते वक्त 10 एम एल एरंडे का तेल आपने लेना है। आप कैसे भी ले सकते हैं, चाय में ले सकते हैं, कुमकुमे पानी के साथ ले सकते हैं, वैसे भी पी सकते हैं। उसके बाद थोड़ा सा पानी पी लीजिए ताकि आपकी लैट्रिन जो है वो साफ हो सके। और एरंडे का तेल आपके इंटेस्टाइन को, आपके आंत को क्लीन करने का, सर्विसिंग करने का काम करती है, इसलिए ये बहुत अच्छा इलाज है। छठवां इलाज है सिट्स बाथ, यानी कि एक टब में पानी लेके 3-4 मिनट तक के उसमें बैठना है आपको। ऐसा आप दिन में 3 से 4 बार कीजिए, इससे भी आपके लैट्रिन की जगह जो क्रैक्स आए हुए हैं वो ठीक हो सकते हैं। अब समझते हैं बाहरी इलाज को। तो क्या करें जिससे तुरंत अच्छा लगे और बाहरी इलाज भी हो सके? तो सिंपल है, सबसे पहले तो वहां की स्किन जो सूख गई है उसको थोड़ा गीला करिए नारियल तेल से, कोकोनट ऑयल से। बच्चों में अगर ये तकलीफ है तो डायपर को तुरंत चेंज करिए।
पेट्रोलियम जेली का भी आप यूज़ कर सकते हो, जो लगाने से वहाँ की जो पेशियाँ है, वहाँ की जो स्किन हार्ड हुई है वो भी सॉफ्ट हो जाए। और इन सबसे अच्छा बढ़िया इलाज और परमानेंट इलाज अगर आपको करना है तो मैं आपको सजेस्ट करूँगा होमिओपॅथी की दवाइयाँ लीजिए, क्योंकि होमिओपॅथी में ऐसी बहुत सारी अच्छी अच्छी मेडिसिन्स है जो इस फिशर को हमेशा के लिए ठीक करती है। होमिओपॅथी में ऐसी दवाइयाँ हैं जो इस टेंडेंसी को, अगर आपको बार-बार फिशर होता है तो इस प्रवृत्ति को, इस टेंडेंसी को हमेशा के लिए मिटा सकती है। होमिओपॅथी बहुत ही अच्छा और कारगर इलाज है, आप ज़रूर करिए। ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा, अगर आपको ऐसा लगा कि ये आपके बहुत फ़ायदे का है, तो ये बाकी लोगों के भी फ़ायदे का हो सकता है। सो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करिए। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, ताकि मैं बहुत सारे ऐसे वीडियो आप तक ला सकूं और आपकी इन्फॉर्मेशन को बढ़ा सकूं, आपको हमेशा हेल्दी और फिट रहने के लिए मदद कर सकूं। धन्यवाद।